बुद्धिमान बानर निकाला प्यासे बंदरों की जलासे में कूद कर अपनी प्यास बुजाने की आत उड़ता को देखकर बानर राज ने उन्हें रुकनी की जितावनी दी क्योंकि वे उस नए अस्थान से अनभी गे था अतर उसने अपने अंचरों के साथ जलासे और उसकी तटों का सुष्पन िकाला कि उस जलासे में निच्चे ही किसी खतरनाक देटी जैसे प्राणी का वाज था जलासे में दिट वाज की सुझना पाकर सारे ही बंदर हताश हो गए तब धिमान वाणर ने उनकी हमत बदाते हुए है कहा कि वे देटी के जलासे से फिर भी अपनी प्यास बुजा सकते क्योंकि जलासे के चारो और बेंट के जैंगल थे जिन्हें तोड़कर वे उनकी नड़ी से शुड़क शुड़क कर पाई पी सकते थे सारे बंद्रों ने ऐसा ही किया और अपनी प्यास बुझा ली जलासे में रहता देत उन्हें देखता रहा मगर क्योंकि उसकी सकती जलासे तक ही सिमी थी वह उन बंद्रों का कुछ भी नहीं बिगाड़ सका प्यास बुझा कर सारे बंद्र फिर से अपने बंद को लोट गए इसलिए सच कहा गया है कि अपने परिवार में बुझरगों का अपना अलग महत्व है हमें उनके साथ रहकर सदव उनके अनुभावों का लाग उठाना चाहिए और ग्यान अरजन करते रहा चाहिए दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके और से बताएं मुझे मीद है कि ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो अवच्छी लाइक और शेयर करें मैं ऐसी ही कहानिया लाता रहूंगा इसलिए S.P.Hindy Stories को सब्सक्राइब अवच्छ करें और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें धन्यवाद, तैंक्यू, शादर, अवार